तन सेवा यानी समय देना शुरू कीजिए। खुद को पहले दो घंटे देना है। चौबीस में से दो घंटे आप अगर खुद के लिए नहीं दोगे तो आपका कुछ नहीं होने वाला है। खुद के ऊपर क्या देना, कैसे देना, उसका वर्कशॉप्स है, हम ये रोज़ सुबह करते हैं। बस वो दो घंटे जो करते हैं वो आपके जीवन में आने चाहिए। ट्वेल्व स्टेप डिवाइन लाइफस्टाइल, ये ट्रेनिंग के सेशन रोज़ सुबह चल रहे हैं, आप उसमें जुड़िए। छह पराक्रम के अंदर आप जुड़िए, आपके जीवन को पराक्रमी बनाइए। दूसरे के ऊपर निर्भर होकर रोना धोना और दूसरे के ऊपर आक्षेप करना ये बुजदिलों का काम है। प्रभु का मार्ग है, वीर का मार्ग है, ज्ञान का मार्ग है। ज्ञान से रास्ता निकालिए, कोई भी चीज में झंझट मारी नहीं करनी है, ज्ञान से रास्ता निकाले। झंझट में पड़ोगे तो बर्बाद हो जाओगे। ज्ञान से निकालिए, प्रभु कृपा से निकालिए। प्रभु कृपा ही आपको ज्ञान देगी और आपको रास्ता देगी और अपने आप सब कुछ ऑटोमेटिक होना, होने लगेगा। दिस इज हाउ ऑटोमेटिकली सहज स्वरूप ये रास्ता चलता है। ये गूढ़ ज्ञान, बस ऐसे समागम में रहिए, ऐसे परमानंद परिवार का समागम है उसमें ज्वाइन होइए। जो भी एक्टिविटी साल भर चलती है, आप अकेले नहीं हो। वैसे आप अकेले हो, लेकिन जब ऐसे समागम में जुड़ते हो तो हमारे अंदर अपॉर्चुनिटीज मल्टीपल्स हो जाती है, मल्टीप्लाई हो जाती है। और हर एक आपको एक प्रोत्साहक, एक ऐसा परिवार बनता है जो एक दूसरे को जानता तक नहीं है, फिर भी एक दूसरे को उपयोगी बनने के लिए तल पापड़ होता है। ऐसा, ऐसे लोग आपको मिलेंगे, आप ढूंढने जाओगे तो कहीं नहीं मिलेंगे, लेकिन ऐसे समागम में, ऐसे महापर्युषण पर्वों के अंदर आप ज्वाइन होते हो, सुनते हो, तो ये मौके हैं आप ज्वाइन होने के लिए। जरूर आप इसमें जुड़िए और समागम किया, satsang करना है, स्वाध्याय करना है, खुद को देखना है। स्वाध्याय मीन्स किताब खोलकर शास्त्र पढ़न नहीं करना है भैया, अपना खुद का पढ़न कीजिए, खुद को निरीक्षण कीजिए, खुद की आलोचना कीजिए। आलोचना यानी एक्शन वीडियो रिप्ले, खुद की रोज रात को सोने के पहले अपनी चौबीस घंटे की वीडियो देख लीजिए कि मैंने किस व्यक्ति के साथ मेरा क्या-क्या हुआ, क्या अच्छा हुआ, क्या बुरा हुआ, क्या गलत हुआ, क्या मैंने लोचे मारे, क्या मेरे फायदे मारे, क्या-क्या मेरा हुआ। रोज शाम के प्रतिक्रमण के अंदर मार्गदर्शन आपको मिलेगा।
आज साढ़े सात से रात को दस, रोज रात को ऐसा प्रतिक्रमण, साइंटिफिक practical प्रतिक्रमण इसी भाषा में, हिंदी, गुजराती, इंग्लिश में आपको करवाया जाएगा। आप उसमें जुड़िए, लाइव अपने घर बैठे प्रतिक्रमण कर सकते हो। घर बैठे, ऑफिस बैठे, फैक्ट्री बैठे, सिर्फ प्रतिक्रमण नहीं, पूरा पर्युषण आप कर सकते हो। घर बैठे, ऑफिस बैठे, फैक्ट्री बैठे, ये इतना अद्भुत अवसर Simandharswami की कृपा से आप सबको मिला है। Take it, grab it and make your life wonderful, peaceful, happy and divine. It is very easy to make it. Just decide to do it. If you decide to do it, if you decide to make it, you will get it. 100% you will get it. So आप सबको मेरी गुजारिश है कि जो भगवान ने छह पराक्रम बताया उसको डट के अपने जीवन में लाइए। पहला, सबके साथ नमो भाव, अहो भाव, पहला पराक्रम। दूसरा पराक्रम जो आज हमने सीखा, समझा, प्रभु कृपा, पंच परमेष्ठी, नाम स्मरण, नवकार मंत्र के स्मरण के माध्यम से हमें अपने खाली रट्टा नहीं मारना है, नमो रिंताणु नमो सिद्धाणम ऐसे रट्टा नहीं मारना है। जे आपको समझो आपका नाम कोई बोले, आपका नाम दिलीप है, तो मैं बोलूं दिलीप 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 ऐसे बोलता रहूं तो आपको अच्छा लगेगा? हाँ, पोपट के जैसे बोलते रहूंगा नहीं ना। बस तो ऐसा ही है, प्रेम से, गहराई से, दिल की गहराई से समर्पण भाव अर्जित करना है। नमो अरिहंताणम, नमो सिद्धाणम। आप अपना पूरा अस्तित्व, अपना हृदय खोलकर आप उनके हाथों में, उनके चरणों में आप रख रहे हो। बस उसके बाद उनकी हिफाजत, वो तो हमारे से बहुत अनंत है। हमें एक बार ऐसे सौंपना है अपने अस्तित्व को, फिर देखो क्या होता है। तो ये दूसरा पराक्रम है। तीसरा पराक्रम है, भगवान ने बताया, वो है सबसे मैत्री बिना कारण। मैत्री यानी pure divine love without any expectations. Love is equal to care plus share. पांच समिति तीन गुप्ती जो भगवान ने बताई है, परमात्मा ने, अष्ट प्रवचन माता, ये लाइफस्टाइल है। कल देखेंगे हम तप के स्वरूप के अंदर कि कैसे वो तप है और कैसे हमें अपने जीवन में उसे अपनाना है। तो आज मैं ये इतना बताता हूँ कि थर्ड लेवल पे सबकी, सबके साथ मैत्री करनी है, हर जीव के साथ सब मैत्रियाँ सिखाएंगे हम। सुबह के सेशन में जरूर आना, वो practical वर्कशॉप्स होते हैं। दोपहर के वर्कशॉप्स में ज्ञान सत्र होता है, ज्ञान दिया जाता है और उसके छोटे-छोटे प्रयोग होते हैं। यूट्यूब के ऊपर सारे के सारे सत्र सुबह सवा छः से सवा आठ, दूसरा सत्र है ग्यारह से साढ़े चार और तीसरा सत्र है शाम को रोज प्रतिक्रमण होता है साढ़े सात से दस, साढ़े दस तक चलता है। तो ये सारा लाभ आप जरूर लीजिए और अपने जीवन को मंगल बनाइए। चौथा जो बताया है इंस्टेंट कांस्टेंट करेक्शन, प्रतिक्रमण, यानी कि उसके अंदर थ्री प्रोसेसेस है, आलोचना, एक्शन, वीडियो, रिप्ले। प्रतिक्रमण यानी गलती का स्वीकार, ये प्रतिक्रमण है। और तीसरा है प्रत्याख्यान, यानी गलती जो हमने की है उसको डिलीट कर देना हमेशा के लिए और वापस न हो उसका कमिटमेंट करना, ये है प्रतिक्रमण। ये इतना छोटा सा सिंपल प्रोसेस है। हम रोज रात को पूरी का पूरा साइंस समझाते हैं, क्यों करना है, कैसे करना है, उसका लाभ क्या होगा, उसकी प्रोसेसेस क्या है और डे टू डे लाइफ में उसको कैसे हम हर एक प्रक्रिया में ला सकते हैं। खाना पीना, उठना बैठना, काम धंधा, नौकरी चाकरी, व्यवहार करना, जो भी जीवन में आप जो भी करते हो सबके अंदर ये प्रतिक्रमण की हाजिरी हो। ये इतना आसान है। ये प्रतिक्रमण ऐसा प्रोसेस नहीं है कि जहां हमें एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटा बैठ के करते रहना है और वो भी सूत्र बोल के हो जाएगा, ऐसा कुछ चमत्कार होता नहीं है। ये हमारी इट इज़ लाइक जो हमारी परंपरा में है, जो प्रतिक्रमण अभी हो रहे हैं, वो प्रतिक्रमण एक बाल जीव को अंदर लाने के लिए, प्रोत्साहित करने के लिए उसका आयोजन आचार्य भगवंतों ने किया है, तो वो अपनी जगह सही है। लेकिन हमें फिर आगे उठकर ज्ञानात्मक स्वरूप से उस प्रतिक्रमण को आगे ले जाना है, अपने जीवन में ढालना है, अपनी जीवन की सारी प्रक्रियाओं में डालना है। सांस लेना, खाना पीना, पानी पीना, जो भी हम कार्य करते हैं सबके अंदर प्रतिक्रमण, सबके अंदर मैत्री भाव, सबके अंदर अहोभाव, सबके अंदर नमो भाव, सबको उपयोगी बनना और इंस्टेंट कांस्टेंट करेक्शन करते रहना, ये है प्रतिक्रमण। On the spot instant constant correction जब तक नहीं होगा तब तक निर्जरा, कर्म निर्जरा जो भगवान ने बताई है सात तत्वों में और नौ तत्वों में के अंदर, तब तक वो निर्जरा नहीं होगी और निर्जरा कर्म निर्जरा नहीं होगी तो मोक्ष का है का मिलेगा। तो जो हम जो भी कर रहे हैं पारंपरिक प्रथाओं से, ठीक है, जिसको वो और कुछ समझ में नहीं आता है वो करें, लेकिन अल्टीमेटली इस रास्ते पर तो आना ही पड़ेगा। जिसे भी मुक्त और परम मुक्त होना है, एक वो बात। और दूसरी, अपने जीवन में जिसे सक्सेस चाहिए, सफलता चाहिए, टेंशन फ्री लाइफ चाहिए, स्ट्रेस फ्री लाइफ चाहिए, उसके लिए ये सबसे बड़ा अमोघ अवसर है।
Wonderful opportunity to come into this path and relish yourself. और फिर सेल्फ एनालिसिस, स्वाध्याय यानी सेल्फ एनालिसिस, खुद को देखना है, खुद के अंदर क्या-क्या विषमता है, क्या वीकनेसेस है, क्या-क्या उसकी स्ट्रेंथ है, क्या-क्या हमारे जीवन के खतरे हैं जो हमें भय दे रहे हैं बार-बार, क्या-क्या हमारे सामने अपॉर्चुनिटीज है जो हम देखते ही देख ही नहीं रहे, हमारी एम्बिशंस क्या है, हमारी रिक्वायरमेंट्स क्या है, ये हमने कभी ऐसा एनालिसिस नहीं किया है। बस आप आइए, इसमें सारे वर्कशॉप्स हैं अलग-अलग प्रकार के, उसमें जुड़िए और अपने जीवन को आनंदमय मंगलमय बनाएं। ये छह पराक्रम की बात की, पांचवा पराक्रम सेल्फ एनालिसिस स्वाध्याय हमने जो बताया, ये भी एक तप है। कल हम तप के स्वरूप में, कल और परसों दोनों समय तप एक शास्त्रीय दृष्टिकोण से जो शास्त्र में बताया गया हुआ तप है वो हम उसकी चर्चा करेंगे परसों, और कल हम ये तप की चर्चा करेंगे जो Simandharswami के माध्यम से 12 स्टेप डिवाइन लाइफस्टाइल, 6 पराक्रम, 7 निर्णय और 7 पुरुषार्थ, ये है तप, सम्यक तप, साइंटिफिक तप। ये सारे जीवन में इम्प्लीमेंट्स लाने हैं। ये बहुत इजी है क्योंकि जीवन के कोई भी ऐसा जोन नहीं है जिसको अंदर हम इसे इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते। This is a terrific, tremendous, very deep science which we have to implement in our day-to-day life, and the more you get connected, the more you start getting the benefits of this process. हम सब आप सबको विनती करते हैं कि ये सारे माध्यम जो यूट्यूब के माध्यम है, ये कॉन्टेक्ट व्हाट्सएप के माध्यम है, Paramsukh Jivan Vikas Kendra एक ये आध्यात्मिक प्रक्रिया करते हैं, इस साइंस को आगे बढ़ाते हैं।
अरिहंत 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 अरिहंत।
ये सिद्ध चक्र महायंत्र, ये यंत्र क्या है और क्यों है, उसका मतलब क्या है, ये भी समझ लो। जो भी हम यहाँ मंत्रोच्चार करते हैं, जो भी हम भावधाराएं करते हैं, जो भी हम साइंटिफिक विचारधाराएं, वृत्तियां खड़ी करते हैं, वो सब कहाँ स्टोर होती है?
ये सिद्ध चक्र महायंत्र, इसका नाम क्या है इस यंत्र का? सिद्ध चक्र महायंत्र। इसका रोल क्या है? इसको सिद्ध चक्र महायंत्र क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि यहाँ हमारी जो आराधना है, इट इज ऑल अबाउट सिद्ध चक्र, यानी it is a movement of freedom, it is a movement of freedom. सिद्ध चक्र यानी freedom of, movement of freedom, चक्र यानी मूवमेंट और सिद्ध यानी फ्रीडम, टोटल फ्रीडम। तो ये यंत्र का रोल क्या है? हमें हेल्प करना और हमें किस दिशा में ले जाना? फ्रीडम की ओर ले जाना। समझ में आया? हमें जीवन जीते जीते सब कुछ जरूरी है, घर बार गाड़ी बंगला नौकर चाकर व्यवहार लेन देन बोलना चलना खाना पीना सब जरूरी है। But at the same time my freedom I can not sacrifice. समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? हाँ, तो ये सिद्ध चक्र यंत्र रोज दिन में एक बार उसकी आरती मंगल दीपक करना है, मंत्र जाप करना है और फैमिली शेयरिंग करना है। समझ में आ रहा है कि नहीं? दो बिग पिलर्स हमारे जीवन के सबसे बड़े आलंबन है, एक Simandharswami और ये सिद्ध चक्र महायंत्र। इस सिद्ध चक्र महायंत्र के अंदर इस दुनिया की सारी व्यवहारिक शक्ति, आद्य शक्तियां और आध्यात्मिक शक्तियां, दोनों शक्तियां इसके अंदर मौजूद हैं। व्यवहार जगत के लिए आद्य शक्ति और वैसा ही माध्यम Simandharswami है, लाइव है, लाइव। दोनों जगत में काम आएंगे वो, आपके व्यवहार जगत में भी काम आएंगे और आध्यात्मिक जगत के internal freedom, growth of internal freedom, दोनों वर्ल्ड के अंदर। हमारे अंदर दो वर्ल्ड है, एक है इंटरनल वर्ल्ड और एक है एक्सटर्नल वर्ल्ड। हमारी लड़ाई दोनों वर्ल्ड में चलती है, दोनों दुनिया में चलती है। और world is inside out, it is not outside in. हमें आज तक जो सिखाया गया है वो बाहर की लड़ाई लड़ने के लिए सिखाया गया है, सिंगल डायमेंशन जीवन जीने का सिखाया गया है। Life is multi dimensional and all control is within, it is not without.
समझ में आया कि नहीं? Whole control centre is within, it is not outside. और ये सिद्ध चक्र यंत्र और Simandharswami का रोल क्या है? हमारे अंदर ये आद्य शक्ति को, ये जैसे आप दीपक रखे हैं हर एक हम्म, यंत्र के बाजू में, ये दीपक क्या करता है? ऊर्जा को शुद्ध करता है, विशुद्ध बनाता है, पवित्र बनाता है, नेगेटिव एनर्जी को जला डालता है। आपको भी आपके घर में ये यंत्र हो या सिद्ध Simandharswami हो तो उसके बगल में एक दीपक रखना है, या प्योर घी का दीपक रखो या इलेक्ट्रिसिटी का बल्ब रखो, ये लाइट होनी जरूरी है। So continuously it gives us tremendous energy, divine energy. Divine energy is that which is unpolluted, unpolluted by our thought process. हमारा थॉट प्रोसेस पोल्यूटेड है, लाइक्स डिसलाइक्स से भरा हुआ है। और ये सिद्ध चक्र यंत्र यहाँ पर हर नवरात्रि के अंदर, हर नवपद आराधना के अंदर चार्ज्ड अप होता है। ये डिवाइन एनर्जी से चार्ज, पंद्रह दिन सतत ऐसे मंत्रोच्चार से, विचारधाराओं से, वायुमंडल से चार्जिंग होता है। और ये चार्ज हमको जीवन भर काम में आता है। That, that protects us, वो हमारी, हमारा रक्षण भी करता है और हमें मार्गदर्शन भी देता है। हमें कहता है कि यहाँ इतना चलो, इतना रुको, पूरा मार्गदर्शन देता है। कहाँ रुकना, कहाँ चलना, कैसे चलना, क्या करना, क्या न करना, ये सारा मार्गदर्शन ये सिद्ध चक्र महायंत्र स्वरूप डिवाइन एनर्जी से मिलेगा। हम सब अज्ञानी हैं, हमको पता नहीं है, हम अपने आप खो जाते हैं प्रभाव से, एक अंदर के कर्म प्रभाव से और एक बाहर के वातावरण के प्रभाव से खो जाते हैं, अपने आप को भुला देते हैं, मकसद को भी भुला देते हैं और खुद को भी भुला देते हैं। तो इस अवस्था में ये हमारे महागुरु हैं, महागुरु सदगुरु से भी एक स्टेप आगे। हाँ, ऐसे माध्यम है आलंबन, और वो परम गुरु है Simandharswami, ये महागुरु है, इसीलिए उनका नाम है, यंत्र का नाम है सिद्ध चक्र महायंत्र, यानी कि हर मर्ज की दवा इसके अंदर है। तो ये मंत्रोच्चार करने से जो जो भी घर में अभी आप आपके घर में पधराते हो, स्थापित करते हो, तो यहाँ हर छह महीने आकर उसको रिचार्ज कराओगे, आपकी घर की एनर्जी लेवल्स जबरदस्त रहेगी।
जबरदस्त। You are silently protected, silently. जितना ज्ञान और जितना ये मैं जो बताता हूं आराधना रोज दिन की, हाँ, आरती, मंगल दीपक, घर में दीपक घुमाना, परिवार मैत्री करना, मंत्र जाप करना, इससे क्या होगा? इस सिद्ध चक्र महायंत्र के अंदर ऊर्जा दिन ब दिन बढ़ते जाएगी। And that is going to protect you, not only protect you, it is a protector, it is a guide.
Arihant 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 Arihant. Namojinanam जिया भयाणं, नमोजिणाणं जिया भयाणं, नमोजिणाणं जिया भयाणं। अभय। अभय। अभय।